नंकी राम कवर के वाइरल पत्र पर मोहन मरकाम का बयान सामने आया है उन्होंने कहा है कि कवर के पत्र से कॉंग्रेस का आरोप से ही साबित हुआ है 15 साल तक बीजेपी सरकार में फूब रजटर चार हुआ है रमन काल में नेताओं और कारकरताओं की उपेक्षा भी हुई है उन्होंने कहा कि इसी का नतीजा है कि बीजेपी 14 सीटों पर ही सिमट गए अब को बदा दे कि नंकी नाम कवर का एक पत्र वाइरल हो रहा है जो उन्होंने अमिच्छा को लिका था अब उस पत्र को लेकर बयानबाजी का दोर शुरू हो चुका है बोहन मरकाम का बयान सामने आए 15 साल तक बीजेपी सरकार में खूब भरष्टाचार हुआ और इस बात क्या पुष्टी हो गई उन्होंने का रमन काल में नेताओं और कारकरताओं की उपरिक्षा होई और इसी कर नितिज़ा है कि बीजेपी 14 सीटों परी सिमट कर रहेंगे तब कर बता दे के नंकी राम कमर का एक पुराना पत्र जो उन्होंने अमिच्छा को लिखा था वो वाइरल हो रहा है इस पर अप्रतिक्री आई है कमर के पत्र से कॉंग्रेस का आरोप सही साबित हुआ है ये कहना है पिसी सीचीफ मोहनमरकां को नुने भी का कि 15 साल तक बीजेपी सरकार में खूब ब्रश्टाचार हुआ रमन काल में नेताओं और कारकरताओं क्यों पेक्षा हुई और इसी करतीजा है कि बीजेपी 14 हज सीचो पर ही सिमट गई 15 साल में जीटंक से ब्रश्टाचार चरम सीमा पर थी उनके मंत्री यहां तक की पूरु ग्रह मंत्री नंकी राम कमर जी ने जो आरूप लगाया है तो कहीं न कहीं वो उस बात को पुछ्टी करता है क्योंकि उनकी भी सरकार में कोई सुनी नहीं जाती थी और सरकार अपने हिसाब से मधहोस थी और उनके कारिकरताओं को भी लगातार उपेक्षा की जाती थी इसलिए 15 साल राज करने पर 14 सीटों में समट गई है